नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है। कक्षा दसवीं वाले बच्चे सात मार्च को देने वाले हैं सामाजिक विज्ञान का पेपर। पिचहत्तर नंबर का पेपर रहेगा, सेट बी पूरा सॉल्यूशन के साथ हम यहाँ पर देखने वाले हैं। 75 मार्क्स का पेपर यदि पक्के करने हैं पूरे नंबर तो जल्दी से इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और साथ ही साथ अपने सभी दोस्तों को शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन कॉल पर जरूर करिएगा। चलिए विद्यार्थियों स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। प्रश्न क्रमांक पहला है, बांधों को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा है? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। एक से लेकर तेईस तक पूरा सॉल्यूशन यहाँ पर मैं आपको करवाऊंगा, बस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। क्वेश्चन क्रमांक पहला हो चुका है पंडित जवाहरलाल नेहरू। दूसरा, निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है? तो यहाँ पर रबी की जो फसल है वो गेहूं हो जाएगी। कच्चे माल के आधार पर उद्योग कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, छाप कर रखिएगा, क्वेश्चन आने वाले हैं। साइमन कमीशन भारत कब आया? 1928 में आया। यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यह है बेल्जियम में। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? तो ये हुई 1935 में। लिख के रखिएगा, छाप के रखिएगा, सौ प्रतिशत छपने वाले क्वेश्चन हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। भारतीय वन्य जीव अधिनियम में लागू किया गया। भारतीय वन्य जीव अधिनियम लागू किया गया, ये आपको बताना है उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया। भारतीय रेल परिवहन को रेल प्रखंडों में संकलित किया गया है। सोलह, सोलह आप लिखोगे। कोलकाता में देश की पहली जूट मिल लगाने वाले सेठ हुकुमचंद कौन है? सेठ हुकुम, सेठ हुकुमचंद, सेठ हुकुमचंद है। कोलकाता में देश की पहली जूट मिल लगाने वाले सेठ हुकुमचंद। और दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है भारत। चौथे वाले में आ जाएगा भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। आर्थिक विकास से जनता के स्तर में वृद्धि होती है। तो देखिए आर्थिक विकास से जनता के स्तर में वृद्धि होती है। जीवन इसमें आप लिखोगे, पांच वाले में जीवन आपका रहेगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुमक्खी पालन क्षेत्र में आता है, तो ये प्राथमिक क्षेत्र में आ जाएगा, प्राथमिक क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन जोड़ी के रूप में, सही जोड़ी बनाना है। श्रीलंका गृह युद्ध का अंत, श्रीलंका गृह युद्ध का जो अंत हुआ 2009 में। भारत छोड़ो आंदोलन 1942। भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र 18 वर्ष। Olympic game Mexico City. Bharat में है लोकतांत्रिक सरकार और सार्वजनिक क्षेत्र सरकार के स्वामित्व वाले क्षेत्र। ठीक है, जोड़ी को ध्यानपूर्वक मिलाना है, गलती नहीं करना है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक शब्द एक वाक्य में उत्तर देना है। बॉक्साइट किस उद्योगों के लिए कच्चा माल प्रयुक्त होता है? देखिए बॉक्साइट किस उद्योग के लिए कच्चा माल प्रयुक्त होता है? जो बॉक्साइट होता है, पहले वाले में आपका एल्यूमिनियम राइट आंसर हो जाएगा, एल्यूमिनियम। दूसरा वाला क्वेश्चन, राष्ट्रीय राजमार्गों का निर्माण व रखरखाव किस विभाग के अधिकार क्षेत्र में आता है? तो इसका राइट आंसर लगाओगे आप केंद्रीय लोक निर्माण विभाग, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका रहेगा, I am F का पूरा नाम लिखिए। तो इसका पूरा नाम हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, है ना, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ हुई? इसका राइट आंसर हो जाएगा इंग्लैंड। इंग्लैंड आपका करेक्ट आंसर होगा। वंदे मातरम गीत के रचयिता कौन है? इसका राइट आंसर लिखोगे बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी। बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा किए गए निवेश को कहा जाता है। जो बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ हैं वो जो निवेश करती है उसे कहा जाता है विदेशी निवेश, इसे कहते हैं। लिखेंगे आप विदेशी, विदेशी निवेश यहीं पे लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्यासत्य, पूरा सॉल्यूशन करवाऊंगा, 6 से लेकर 23 तक भी मैं आपको क्वेश्चन के उत्तर बताने वाला हूं। देखिए कांडला बंदरगाह एक ज्वारी पत्तन है, सत्य हो जाएगा। बिना किसी पारिश्रमिक के काम करवाना, अ, करवाना कहलाता है। देखिए बिना किसी पा-, पारिश्रम के काम करवाना कहलाता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपका गलत है, यहाँ पर क्वेश्चन नहीं आना था। बिना किसी पारिश्रमिक के, अ, करवाना चाहिए, ऐसा है कि बिना किसी पारिश्रमिक के काम करवाना क्या कहलाता है? ये क्वेश्चन का था, इसको हटाइए आप, ठीक है, इसको हटा देते हैं। रेंडर पेक्ट नामक पशु रोग अमेरिका में फैला था, असत्य हो जाएगा। सन 1804 की नागरिक संहिता को आमतौर पर हिटलर की संहिता के नाम से जाना जाता है, ये भी आपका सत्य हो जाएगा। लोकतंत्र की सफलता में अशिक्षा बाधक नहीं है, असत्य। प्रति व्यक्ति आय की गणना सभी देशों के लिए डॉलर में की जाती है, ये भी आपका सत्य हो जाएगा। अब देखिएगा यहाँ पर एक बार इन क्वेश्चनों को आप देख लीजिए, सभी स्टूडेंट्स ध्यान से देखिएगा और इन क्वेश्चनों को नोट करिएगा। इनके उत्तर मैं आपको अभी बता रहा हूँ ताकि आपको किसी प्रकार की समस्या का सामना न करना पड़े। इन सभी क्वेश्चनों के उत्तर भी अभी आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। ये देख लिए सभी क्वेश्चन आपने, चलिए अब इनके उत्तर देख लीजिए। अब मैं उत्तर आपको एक से ही बता देता हूँ, ये सभी क्वेश्चनों के उत्तर हैं एक से। क्वेश्चन नंबर छः का उत्तर, अथवा वाले भी उत्तर दे रखे हैं यहाँ पर। क्वेश्चन क्रमांक वही है जो अभी मैंने आपको क्वेश्चनों का बताया है, वही उत्तर क्रमांक है ये। आप थोड़ा वीडियो को रोकना, जैसे कि मैं ये निकाल रहा हूँ तो आप यहाँ पर वीडियो को पॉज कर लेना और इसको नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना। धीरे धीरे निकाल रहा हूँ, इसका पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर देने वाला हूँ, ये सॉल्यूशन वाला और बिना सॉल्यूशन वाला, प्रश्न का भी और उत्तर का भी टेलीग्राम पर दे दूंगा। टेलीग्राम को ज्वाइन करिए, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाते हैं। ये रहा आपका नक्शा जो बहुत सारे स्टूडेंट्स बोल रहे थे, देख सकते हैं आप, ये पूरा आपका है, ठीक है। इस, इसको आप देखिएगा, नरोरा कहाँ पर है, रावत भाटा कहाँ है, काकर काकरापारा कहाँ है, गोवा कहाँ है, मयूरगंज, मयूरभंज, बेलाडीला, ये दर्शाना है आपको, तो इस प्रकार से आप दर्शा सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा पूरा पेपर का सोल्यूशन हो चुका है। आप अपने सभी दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद, thanks for watching.